को खूझ अभी जो हम करने वाले हैं यह पर जी अइंडोसकोपी है अपर जी अइंडोसकोपी का मतलब है कि हाने के नली, खाने के ठहलियों और शीज़ करा क्राभरण करती है जो रबर की चूब में लगा हुआ होता है जिसे एंडुस्कोप कहते हैं यह जो केमरा है यह गले के रास्ते से होता हुआ खाने की नली खाने की थेली जो डियोडनम की जाज करता है इस विदी द्वारा हम खाने की नली की बीमारियों की खाने की थेली की बीमारियों की और डियोडनम क जाच करते हैं, जैसे खाने की नली में जो बीमारियां हो सकती है, जैसे आपको सीने में जलन होती है, तो अगर जादा बनता है, तो खाने की नली में कहीं कोई रुकावट तो नहीं है, अगर खुम की उल्टे आपको होती है, तो हम जानने की कोशिच करते हैं, कहीं ऐसा तो कि खाने की नली में कोई प्राब्लम है जिसकी चलते आपको खुन के उल्टे हो रहे हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि खाने की जो नली है उसमें कुछ दूसरी भी बीमारिया होती है तो जहां में ऐसी शंका होती है कि खाने की नली में कोई प्राब्लम है तो हम इंडिस्कोमी की की विदी द्वारा उसे जानने की कोशिश करते हैं, नंबर दो, जो खाने की थैली की बीमारिया हैं, चाहे वो अलसर जैसी बीमारिया हो, चाहे वो खाने की डली सिकुड गई हो, चाहे खाने की जो थैली है, उसके आगे के हिस्से में कोई रुकाबट आ गई हो, या आपको थेले में बीमारियों की चत्ति खून की उल्टे हो रही हो, इन सब को जानने के लिए हम अपर GI एंडुस्कोपी जैसे विदी का इस्तिमाल करते हैं, फिर आगे हम चत्ते हैं, तो खाने की थेली के आगे का जो गेट है उसे पाइलोरस कहते हैं, पाइलोरस के आगे का जो पोर यो एंडुस्कोपी एंडुस्कोपी की विदी जो कामनली कही जाती है यह अपर GI एंडुस्कोपी होती है, je basically खाने की बीमारियों को पकड़ने में हमारी मदद करती है, जैसा मैंने एक बार और भी पहले कहा था, ये जो अपर GI एंडुस्कोपी होती है, दो त्रहें की हो कोशिश करते हैं यह बेसिकली एंडुस्कोपी की उच्छ टेक्नीक है जो बेसिकली बहुत शुरुवाती कैंसर्स को पकड़ने में मदद करती है अभी हम जो जाच करेंगे यह बेसिकली मल्टी बेंट की बेचेंगे जिससे हम जाने की कोशिश करेंगे कि इस पेशिट को जो यहां लेटा हुआ है इसे क्या प्रॉब्लम है अभी हम अपर जी एंडुसकोपी करने जा रहे हैं यह जो पेशिट है इसके गले में कुछ इस्प्रे देकर इसका गला सुन कर दिया गया है जो इसप्रे हम देते हैं यह बेसिकली जाईलुकेन होती है हम 10% जाईलुकेन इस्तेमाल करते हैं जब हम यह गले में स्प्रे करते हैं तो गला सुन हो जाता है यह बेसिकली एंडुसकोप है इसके एंडुसकोप के टिप पर बेसिकली लाइट आती है और इसमें एक CCD camera की चिप लगे होई होती है यह जो है पूरी की पूरी जो images है इनको लेकर हमारे monitor पर देती है इस processor के through अभी हम जानने की कोशिश करते हैं इसे क्या problem है जो आप सामने देख रहे हैं यह basically patient की tongue है अगर आप ध्यान से देखें तो आपको दात भी दिखाई देंगे यहां से हम आगे बरते हैं तो इसके गले के पीछे के हिससे में पहुँच जाते हैं यह basically गले का पीछे का हिस्सा है जब हम आगे पहुँचते हैं तो हम जो ना गला जहां से आवाज निकलती है जिसे वोकल कार्ड कहते हैं इनको प्रपरली एक्जामिन कर सकते हैं यह बेसिकली वोकल कार्ड का हम मुव्मेंट भी चेक करते हैं यह की आवाज निकलो यह देखो यह हम आवाज निकलके यह चेक कर सकते हैं कि वोकल कार्ड का वो proper है कि नहीं यहां से आगे जब हम बढ़ते हैं तो vocal card और laryngeal apparatus के पीछे से होते हुए हम खाने की नली में चले जाते हैं एक पानी का गूट भारो जैसे ही जो यह पानी का गूट बढ़ते हैं यह देखो हम खानी की नली में पहुंच जाते हैं आराम से लंबी सांस दो श कुछ pulsations दिखाई दे रहे हैं यह basically heart के pulsations हैं जो आपकी खाने की नली में आ जाते हैं जब हम इससे आगे चलते हैं तो खाने की नली के बिलकुल आकरी हिस्से में पहुंच जाते हैं यह खाने की नली का आकरी हिस्सा है इस खाने की नली के आकरी हिस्से से होते हुए हम खान खाले की थैली में पहुच जाते हैं से इस एरिया में पाहज़क है जो दियोड़नम में जाता है जल से उसे एरिया को पाहलूरेया को पायलूरस कहते हैं सब्सक्राख को है यह बल्ब में पहुँच जाते हैं और बल्ब से को चेक करके हम basically intestine के इस portion में पहुँच जाते हैं जिसे हम diodenum कहते हैं डिला चलो यह basically जो diodenum है यह diodenum का second part है diodenum के second part को हम examine करते हैं बल्ब को examine करते हैं पाइलोरस से फिर वापिस आ जाते हैं यह जो आपको काला काला open area दिख रहा है यह basically pylorus है जिसे अभी हम cross करके diodenum के अंदर चले गए थे जब हम बापिस आते हैं तो खाने की जो थैली है या stomach है इसे proper examine करते हैं anterior wall देखते हैं posterior wall देखते हैं यह सामने का portion यह greater curvature है उपर का portion यह lesser curvature है फिर हम जो endoscope है इसको पलटते हैं पलटने के बाद इसकी खाने की जो थैली का बाकी जो बचा हुआ portion है जिसे हम fundus कहते हैं fundus को proper examine करते हैं जब हम fundus को examine कर लेते हैं तो पूरा जो ना stomach पूरा का पूरा examine हो गया anterior wall, posterior wall, lesser curvature, greater curvature और इस तरफ का area fundus इस मेंसे हवा निकालते हैं हम बापिस आते हैं खाने की जो नली है इसके नीचे के portion को properly examine फिर से करते हैं यह कहीं यह छिली तो नहीं है यह आप देख सकते हैं कि जो खाने की नली का नीचे का जो हिस्सा है यह basically छिला हुआ हुआ है यह खाने की नली को हम फिर properly examine करते हैं कि इसमें कहीं कोई रुकावट तो नहीं है कोई नस्थ फूली नहीं है कहीं कोई गाट तो नहीं है कहीं कोई tumor तो नहीं है और हम बापिस चलते चले आते हैं बापिस आते समय हम एक बार फिर से examine करते हैं इसकी larynx को और vocal card को कि इसकी vocal cards बिल्कु ठीक हैं की नहीं larynx ठीक है की नहीं इसका epiglottis ठीक है की नहीं हम कोशिश करते हैं कि jeep का पीछे का portion यह posteas part of tongue भी examine हो जाए इतना complete करते हुए हम वापस आ जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपको जो लेफ्ट साइड की बड़ी इमेज है, वो नॉर्मल वाइट लाइट इमेज है, और जो राइट साइड में इमेज दिखाई दे रही है, बेसिकली एं मल्टी बेंड इमेजिंग है, जो अर्ली केंसर्स को पकड़ने में मदद करती है, आपने देखा होगा कि पूरी की का टाइम लगता है, एक बार हम एंडुसकोपी करते हैं, तो जो गला सुन है, वो करीब करीब 15 से 20 मिनिट में पूरी तरह से ठीक हो जाता है, ये जो पेशिंट्स हैं, ये 30 मिनिट बाद कुछ भी खा सकते हैं, 30 मिनिट के बाद ये कुछ भी काम कर सकते हैं, अपना आफिस है, वो खतम हो जाता है, तो इस प्रकार अगर आप देखें, तो जो एंडुसकोपी की जो विधी है, उसमें तीन طर inquiry की जो इंस्टुमेंट से वो यूज होते हैं, ये जो पूरा इंस्टुमेंट मेरे हाथ में है, ये बेसिकली अन्डुसकोप है, जो एंडुसकोप है, य यह बेसिकली इसकी NS unit है, जिसमें के light लगी होती है और camera लगा होता है, ये basically images को लेता है, ये images इसमें होती होई यहां से जाती हैं, जो इस processor में चली जाती है, जो processor है, उन images को basically प्रआपर उसमें करके ये हमारे monitor पर कर दिता है, और जब ये monitor पर कर देता है, तो यहां से जो images ह यह आप देख रहे हैं लेरिंग्स, खाने की नली, खाने की तेली की still photographs हैं, यह दो pages में होती है, इसके यह still photographs है, अगर आप देखें, तो इस तरफ basically white light endoscopy images है, यह basically narrow band, multi band imaging है, यह basically early cancers के लिए की जाती है, अगर आप ध्यान से देखें, इसमें एक CD attached है, जो इसकी पूरी की पूरी endoscopy की CD बनाई होती है, ready reference के लिए, ताकि future में कभी भी किसी मी समय इसकी जरूरत हो, तो आप video को पूरी की पूरी तरह से देख सकें, तो total procedure approximately 3 के आसपास का time लेती है, कभी-कभी ऐसा होता है, जैसे कोई infection होते हैं, तो हम खाने की तेली से कुछ तुखले भी निकालते हैं, जाज के लिए यहाँ पर एक चीज लगी हुई है, यह basically rapid ureus test कहलाता है, यह rapid ureus test किया गया है, basically helicobacter की infection को पहचानने के लिए, हैना, हमारे देश में helicobacter का infection काफी कामन है, तो कभी-कभी हमें इसको test करने की ज़रूरत पड़ती है, कहीं helicobacter का infection तो नहीं हैं, कर सकता है